मैं अर्टिगा का एक्चॉल रिवीव करने जा रहा हूं उसकी माईलेज क्या है सी एंजी और पेट्रोल पर जादा वक्त खराब नहीं करते हुए आज एक्चॉल में रिवीव दूंगा बिल्पू सच्छा रिवीव दूगा तो इसकी अबेश की एक्टो डेवरेज कितनी न जैसरी गनेशा ही नहीं है यहां से गैस फुल कराएंगे भाई अपना पेट्रोल भी फुल कराएंगे अभी हमारी गाड़ी में जो है गैस बिल्कुल खतम हो चुकी है यह इसका स्वीच है स्वीच बिल्कुल ही खतम रखी है अभी यह पेट्रोल पे कि राते हीं इसकी स्वीच है करते हैं आज मालेज टेस्टरोल और स्वीच दोनों का मैं दिखाऊंगा अपको आज देखर बबधाली स्वीच नंडग लगवा दिए हैं पेट्रेशेवन कें इक श्रूश्व पेटरॉल भी यही से फुल कर आदें हैं अब पैटरॉल विल्कुल उपर तक फिल कराते हैं बिल्कुल ंड तक क्राइएंगे वहीज कोम बशल बटल को भाइप बिल्कुल एंड तक आठ चुका है पेटरॉल हमने दिखाई जेंगे आई भिल्कुल ठीक है मैंबस और यह पेट्रोल आया है हमारा यह जी अब हम इसको CNG पर कर रहे हैं अभी यह CNG पर आ जाएगी यह आ गई है CNG लिखा हुआ गया है अब हम इसके ट्रिप एको जीरो करेंगे यह ट्रिप जीरो हो गया है अब देखते हैं हमारी CNG पर टोटल कितने किलोमेटर चलती है जैश्री राम हमारा जो सफर रहेगा लगबग 25 किलोमेटर दिल्ली सिटी के अंदर रहेगा जिसमें कि आपको सब को पताए कि ट्रैफिक थोड़ा होता ही है उसमें और उसके बाद ह अब खुला रोड मिलेगा हाईवे मिलेगा अगा है अगा है अगा है दिल्ली यूनिवर्स्टी यह विदान सवाए हमारे यहां पर हम विदान सवारोड क्रोस कर रहे हैं सेविल लाइन चंदगी राम अखाडए की बहुत लंबी रेड लाइट है भाई अ कश्मीरी गेट बसद्दा आई एस बीटी नौएडा में आपका स्वागत है एंट्री कर ली भाई उत्तर परदेश नौएडा में और ये साड़े बाइस किलोमेटर दिल्ली के अंदर हमने इस सी एंजी पे सफर किया है अब हम नौएडा में आ गई है ग्रेटर नौएडा स्वागत करता है आपका यमुना एक्सप्रेक्स वे और गाड़ी की स्पीड लगवग 95 मसाला हाईवे यमुना एक्सप्रेक्स वे के बराबर में रुके थे भाई फोड़ा फ्रेश पगरा होने के लिए चार ब्लोक रहे गए गाड़ी चली है अभी 85 चली जाए यह वैसे यह क्योंकि ठंडी होके शायद बैठ गई है गैस एक सो चार किलो मेटर अभी वी चार फ्लो ब्लोक है वाई सी एंजी के तीन ब्लोक 135 किलो मेटर गाड़ी की स्पीड नाइटी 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 फाइफ 170 किलो मेटर अभी भाई दो डंडे हैं दो ब्लोक हैं लेकिन अभी खतम होने वाला है मेरे खाल से भाई गाड़ी लगबग 170 किलो मेटर चली चुकी है भूक लगी थी लंच टाइम हो गये था अपने घर का हमने खाना खोल लिया है अपनी गाड़ी के उपर ही और यह रही हम वो चार लोग और यह रहा है हम पांच लोग टोटल इसी गाड़ी से आएं दीपक प्याज छील रहा है यह घर से ही लेके आए था प्याज खाना खाके और अपना करते हैं रास्ता कॉंटिन्यूम भाई लंच करके निकल गए थे और हमारी गाड़ी के अभी जो देखते हैं कितनी चल पाईगी भाई देखो 192 पर अब यह सी एंजी बिलिंग कर रही है लेकिन अभी भी चल रही है उमीद है कि 8-10 किलोमेटर चल जाएगी गाड़ी देखते हैं भी लास्ट कितनी चलती है सी एंजी से ओटोमेटिक एक कनवर्ट हो जाएगी पेट्रोल पर फिर दिखाता हूं कितनी चलेगी टोटल सी एंजी बे और जहां पर हमने लंच किया था महां से हमने यूटरन ले लिया था 170 किलोमेटर महां पर गाड़ी पहुची अब हम उसी रास्ते से वापिस जा रहे हैं और सेम उसी पेट्रोल पंपर हम दुबारा से पेट्रोल डलवाएंगे एक सो निन्यान में तो हो चुकी है जी अभी भी सी एंजी पर है कमाल हो गए भाई कमाल पूरी 200 पर सी पेट्रोल पर कनवर्ट हुई है जस्ट अभी और हमारी गाड़ी ने साथ किलो छेसो चालिस ग्राम में 200 किलोमेटर का सफरते किया है भाई आज के ड्राइवर दीपक इन्होंने ये गाड़ी चलाई है और ये एवरेज इन्होंने निकाली है वैसे बहुत परफेक्ट ड्राइवर हैं ये और 100 मैक्सिमम 100 तक गाड़ी गई है 900 के आसपास ही हमने गाड़ी चलाई है जिसमें की 22 किलोमेटर सिटी के अंदर चलाई है और बाकी जो है वो हमने हाईवे के उपर ही चलाई है लगबाग गाड़ी और ये अब एवरेज बताते हैं आपको साथ किलो कॉइंट 640 ये गैस आई थी जी इसको हमारे पास टोटल अब 200 किलोमेटर चलिए तो 200 को भाग करेंगे हम इससे ही पुल्टा कर रहे हैं आप इसको बाई कैलकुलेशन में गड़बड होगे थी 200 को भाग करेंगे साथ किलो 640 गराम से तो हमारी एवरेज आईए 26 की 26.17 की जिसमें की एसी पर हमारी गाड़ी चलिए और कॉंटिनस पूरे एसी पर ही चलिए आगे पीछे दोनों ही एसी चलिए अब हम पेटरोल के ओपर और देखेंगे कि कितनी चलपाईगे पेटरोल को भी जीरो करते हैं कि यह जी ट्रिप भी ट्रिप भी को अब जीरो करेंगे हम यह जीरो हो गई है अब पेटरोल पर गाड़ी है अब चलाते हैं पेटरोल पर इसको कि नौईडा एंट्री कर ली कि नौईडा एक्जिट भाई साब होने वाला है कश्मीरी गेट माल रोड दिल्ली का ट्रैफिक बहुत जाम है भाई आगए भाई सब वापिस सेम उसी पेटरोल पंपे जासे हमने सी एंजी और अपना पेटरोल फुल कराये था और और हमारी गाड़ी चलिए पूरी एक सो चालीश किलोमीटर पेटरोल पे अब देखते हैं एक सो चालीश किलोमीटर में कितना लीटर पेटरोल आता है टैंक फुल कर दो भाई अब चलाओ है कि अब चलाओ है कि अब है कि अब बस पेटरोल आ गया दिवार पेटरोल दिख रहा है हमें विल्कुल उतना ही डलवाया बलकि सो डेड़ सो एमल एक्स्ट्रा ही हो गया इसमें पेटरोल पहले से पेटरोल आये बाई साब आठ लेटर और 460 ग्राम तो भाई हमने जो कैलकुलेट किया है हमारी गाड़ी पेटरोल पे 140 किलोमेटर चली थी और इसमें पेटरोल आये था आठ लेटर 460 एमल तो इसकी एवरेज निकलिए साड़े सोला की साड़े सोला कि इसने पेटरोल पर एवरेज दिये और हमारा आज का यह रिव्यू यहीं खतम होता है मिलते हैं किसी नेक्स्ट व्लोग में प्रयूर यहीं होता है